इस बार यूनियन बजट में 2023-2024 में 51,000 करोड रुपे की डिस इन्वेश्मेंट करने के बारे में सोचा है जब गौर्मेंट अपनी आसेट जैसे संटर या सेट, पबलिक सेंटर, इन्टरपराईजेज को किसी प्राइवेट कम्पनी या स्टेकहोलडर को बेघसती है तो उसे डिसिंवेश्मेंट कहते हैं मायनोरिटी, मेज़ॉर्टी और प्राइविटाईजेशन Minority Disinvestment में government के पास में 51% stakes होते है Majority Disinvestment में major share किसी private company के या फिर दूसरे stakes holders के होते है Privatization Privatization में government completely उस एक body को private company को sell कर देती है और उस पे पूरा control private company का होता है अब सवाल यहाँ पर यह उठता है कि government अपने asset को private company को क्यों sell करती है या फिर क्यों देती है इसके 7 reasons हो सकते है जिसका पहला सबसे बड़ा reason physical burden हटाने के लिए दूसरा अगर किसी year में revenue कम हुआ है तो उसको meet करने के लिए physical deficit को पूरा करने के लिए किसी social sector या program में invest करने के लिए government debt भरने के लिए और market में compete करने के लिए और अगर कोई asset जो government पे burden हो गई है और profit नहीं दे रही है जैसे BSNAL अभी हम ये discuss कर लेते हैं कि अभी की time पे this investment का क्या status है पिछले 3 decade में यानि पिछले 30 सालों में अलग-अलग central government annually अपने target को बस 6 बार अचीव कर पाई है लेकिन वहीं NDA और lead government ने 2014 से 9 सालों में दो बार अपने target को ओवर अचीव कर चुके है 2017-2018 target 1 lakh करोड achieved 72,500 करोड 2018-2019 target 80,000 करोड achieved 94,700 करोड NDA ने इतने कम time में इतना कैसे अचीव कर लिया 2017-2018 में हिंदुस्तान petroleum limited यानी HPCL को state-owned oil and natural gas corporation यानी ONGC को बेचने से गौर्मेंट ने 36,915 करोड की earning की 2018 और 2019 में REC limited को state-owned power finance corporation limited को बेचने से 14,500 करोड की earning हुई 2021 and 2022 में जब government ने air India को data group से add किया तब government को coffee loss हुई 75,000 करोड की जगे पे सिर्फ 13,534 करोड की earning हुई और अगर आप ये वीडियो देख रहे हो और आपने अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही आप ये सब्सक्राइब करो ऐसे ही इनफोमेटिव वीडियो हम अपने चैनल पर डालते रहते हैं